नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 12 दिसंबर 2022 के डेली News Analysis और Editorial Analysis में आपका स्वागत है। कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है? तो यहाँ पे आपको रुचिरा कंबोज जी नजर आ रही हैं। इन्होंने यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में एक सिंपल स्टेटमेंट दिया है representing India that stop grading terrorist as good and bad. आप कह सकते हो कि जो फीमेल एस्पिरेंट्स हैं यूपीएससी की, उनके लिए ये एक बहुत बड़ा आइडल है। ओके, अगर आप एक सीनियर आईएफएस बनते हो तो कल की डेट में यूनाइटेड नेशंस में as a permanent representative of India भी आप जा सकते हो। आगे की न्यूज़ में हम देखेंगे कि एशियन में देखिए म्यांमार को लेके एशियन एक 5 पॉइंट कंसेंसस लेके आया है, लेकिन इंडिया चाइना के फैक्टर को ध्यान रखते हुए म्यांमार के मिलिट्री लीडर्स के साथ रिश्ते बना रहा है। तो इस बात को लेके इंडोनेशिया की फॉरेन मिनिस्टर ने कुछ टिप्पणी की है, वो देखेंगे क्या है। फिर एक सॉन्ग बर्ड पाई गई अरुणाचल प्रदेश में, इसके बारे में बात करेंगे। क्लीन गंगा जो प्लान चलाया गया है प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा, अभी बीजेपी सरकार के द्वारा, वो क्या है, उसमें कुछ चेंजेस किए गए हैं, वो क्या है, इनको देखेंगे। टर्की के प्रेसिडेंट रसब तैयब अर्दोगान ने व्लादिमीर पुतिन, जो कि रशिया के प्रेसिडेंट हैं, उनसे बातचीत की है सीरियन कॉरिडोर के रिस्पेक्ट में। ये सीरियन कॉरिडोर क्या है, क्यों टर्की इस समय पे ये जो कुर्डिश लोग हैं, कुर्डिश की जो डिमांड है उससे ओवरऑल नफरत करता है। ये पी के के वाई पी जी ये सब क्या है, वैसे तो मैंने पहले की वीडियोस में आपको बताया है, थोड़ा यहाँ पे फिर से एक बार डिस्कशन कर लेंगे। एडिटोरियल्स में चाइना टेस्ट, ये हैप्पीमैन जैकब साहब का लिखा हुआ एक आर्टिकल, एक दो पॉइंट इसके डिस्कस करेंगे। The narrative of a post truth world, देखिए गैस लाइटिंग नाम का एक टर्म है, गैस लाइटिंग नाम के एक टर्म के रिस्पेक्ट में इस पर्टिकुलर आर्टिकल को लिखा गया है। ये गैस लाइटिंग रिसेंटली ये शब्द बहुत ज्यादा फेमस हुआ है 2022 में, इसको word of the day dictionary Merriam Webster ने भी बताया है। तो ये क्या है इसके बारे में देखेंगे। फिर questioning the basis of clerical Sharia, basically कुछ कंजर्वेटिव इस्लामिक इंटरप्रिटेशंस के बारे में यहाँ पे बातचीत की जा रही है, इसके बारे में बात करेंगे। Tug of war to attract Hindu voters, BJP versus Congress, इस आर्टिकल को मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूं फॉर ऑब्वियस रीजंस। फिर भाई एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर का जो क्लैश हुआ है पेरू में, इसके बारे में बात करेंगे। और पीटी उषा को इंटरनेशनल इंडियन ओलंपिक कमेटी का जो आप मेंबर बनाया गया है, इसके बारे में बात करेंगे। तो कुल 5 एडिटोरियल आर्टिकल्स हैं, तो ठीक ठाक इन्फॉर्मेशन आपको इन सारे आर्टिकल्स में देखने को मिलेगी। वर्ड ऑफ द डे देख लेते हैं, इग्नोरेंस इज ब्लिस, मतलब कुछ जगहों पे जानकारी किसी चीज की ना होना ही बेहतर होता है। अगर आप उसकी जानकारी रखोगे तो नुकसान हो जाएगा, जानकारी नहीं है तो फायदा हो गया। जैसे फॉर एग्जाम्पल एक वाइफ को अपने हस्बैंड के बारे में ये नहीं पता था कि उसका हस्बैंड रात भर जग के क्या करता रहता है। एक दिन पुलिस हस्बैंड को पकड़ के ले गई और बाद में पता चला कि हस्बैंड रात में बैठ के इनसाइडर ट्रेडिंग करता था। लेकिन बात को इन्वेस्टिगेशन में पुलिस को पता चला कि वाइफ को इसके बारे में कुछ भी नहीं पता था, इसलिए वाइफ अरेस्ट नहीं हुई। तो इस कंटेक्स्ट में आप कह सकते हो कि इग्नोरेंस इज ब्लिस, मतलब वाइफ को नहीं पता था हस्बैंड क्या कर रहा है, इसका उसे फायदा हुआ, पता होता और वो उसका साथ देती तो वो भी जेल में बंद हो सकती थी। तो that is ignorance is bliss, मतलब कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिनके बारे में अगर आपको जानकारी ना हो बेहतर है। जीएस पेपर 2 इंटरनेशनल रिलेशंस के रिस्पेक्ट में पहली news, stop grading terrorist as good and bad, India in United Nations.
तो रुचिरा कंबोज जी इंडिया की permanent representative to the United Nations, इनके कंसेप्ट नोट में क्या लिखा गया है, देखिए क्या बोल रही हैं। Terrorism in all forms and manifestations must be condemned. There cannot be an exception or justification for any act of terrorism, regardless of its motivation and wherever, whenever and by whomsoever committed. मतलब किसी भी प्रकार का टेररिज्म हो, किसी भी मैनिफेस्टेशन का हो, ओवरऑल वो कहीं पे भी कमिट किया गया हो, किसके द्वारा भी कमिट किया गया हो, उसके फेवर में किसी भी प्रकार का जस्टिफिकेशन नहीं होना चाहिए। उसको सिर्फ हमें क्रिटिसाइज करना है, पूरी दुनिया को उसको क्रिटिसाइज करना है। टेररिस्ट एक्ट को अगर आप बैड बोलते हो वेल एंड गुड, बट अगर आप किसी पर्टिकुलर टेररिस्ट एक्ट को कंटेक्स्ट के हिसाब से गुड बोलते हो फॉर योर पॉलिटिकल कन्वीनियंस, तो कहीं ना कहीं टेरर एक्ट्स को आप इनडायरेक्टली जस्टिफाई कर रहे हो। रिलीजियस या आइडियोलॉजिकल आधार पर दुनिया में कहीं पे भी अगर कोई टेरर एक्ट होता है तो वो सही नहीं है, हमें उसे क्रिटिसाइज ही करना चाहिए। तभी एक ग्लोबल कमिटमेंट आ जाए, आ पाएगा टेररिज्म से साथ लड़ने के लिए। कुछ कंट्रीज अगर अपने पॉलिटिकल कन्वीनियंस के लिए टेररिज्म को जस्टिफाई करने लगेंगी तो बातें चल नहीं पाएँगी। For example China, China overall खुद अपनी जिनजियांग में प्रोविंस में जो उइगुर माइनॉरिटीज है उनको दबाता है, लेकिन at the same point of time Pakistan based terrorist को जब इंडिया सेंसर करने की कोशिश करता है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में, चाइना उसको ब्लॉक करता है। मतलब चाइना यहाँ पे टेररिज्म को पॉलिटिकल कन्वीनियंस के लिए इस्तेमाल कर रहा है, और इस प्रकार का इस्तेमाल पाकिस्तान और कुछ और कंट्रीज भी कर रही है, इराक सीरिया में भी ये सब हो रहा है। इसीलिए इस प्रकार के इवेंट्स को टैकल करने के लिए सारी दुनिया की जितनी भी कंट्रीज हैं उनको सबको मिलकर काम करना पड़ेगा। अभी के लिए जो 15 मेंबर का यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है, जिसमें 5 परमानेंट है, 10 नॉन परमानेंट है, उसके 2 सिग्नेचर इवेंट्स होने वाले हैं। एक तो रिफॉर्म मल्टीलैटरलिज्म को लेके और एक काउंटर टेररिज्म को लेके। और 14 दिसंबर और 15 दिसंबर को जयशंकर साहब इनको चेयर करेंगे। इस समय पे इंडिया प्रेसिडेंट है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का, इसलिए इंडिया जो भी स्टेटमेंट्स इश्यू करता है उसको वाइडर कवरेज यहाँ पे दी जाती है। ठीक है ना भाई। 15 दिसंबर को जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की ब्रीफिंग है, वहाँ पे global counter terrorism approach principles and way forward नाम का एक डॉक्यूमेंट भी यहाँ पे इंडिया सबमिट करेगा, जहाँ पे threats to international peace and security caused by terrorist acts पे आप कह लो रोशनी डाली जाएगी। थ्रेट ऑफ टेररिज्म ट्रांसनेशनल है। ये जो टेररिस्ट एक्टर्स हैं, इनके सपोर्टर्स, फैसिलिटेटर्स, फाइनेंशियर्स, ये किसी एक कंट्री में बेस्ड नहीं है, ये दुनिया में अलग-अलग जगहों पे बेस्ड हैं और अलग-अलग जगहों पे ऑनलाइन नेटवर्क के थ्रू ये आपस में एक दूसरे के साथ जुड़ते हैं। और किसी भी, अ, कम्युनिटी के साथ, किसी भी धर्म के साथ मेनेस ऑफ टेररिज्म को जोड़ना सही नहीं, क्योंकि टेररिज्म अलग-अलग प्रकार के religion, nationality, civilisation, ethnic group में फैला हुआ। बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस जैसे कि इराक में Islamic State, al Qaeda Indian subcontinent में, Indian subcontinent, al Qaeda in the Indian subcontinent, AQIS एक अलग ही ग्रुप आया है।
ठीक है भाई, आईसिल तो आपने सुना ही है, Islamic State in Iraq and Levant Khorasan. India का यह भी बोलना है कि जब से तालिबान ने काबुल में टेक ओवर किया अगस्त 2021 में, तब से ओवरऑल ये जो टेरर इवेंट्स हैं वो ज़्यादा बढ़ गए हैं। ओके भाई, फिर अगर आप देखो तो रेजोल्यूशन 2593 2021 लाने की कोशिश की गई थी सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर। इंडिया ने अगस्त 2021 में अपनी प्रेसिडेंसी के अंदर ये रेजोल्यूशन 2593 लाने की कोशिश की थी और इस रेजोल्यूशन में बोला गया था कि भाई अफगान सॉइल को किसी भी प्रकार के टेररिज्म के लिए इस्तेमाल नहीं होने देना है, अफगान सॉइल पे टेररिस्ट की ट्रेनिंग नहीं होनी चाहिए ताकि वो किसी भी प्रकार का टेररिज्म एक्ट दूसरी कंट्री के अगेंस्ट प्लान ना कर सकें। लेकिन ओवरऑल पूरी तरीके से हम इन सब बातों को इंश्योर नहीं कर पा रहे हैं। आज की डेट में डिजिटलाइजेशन के साथ, न्यू और इमर्जिंग कम्युनिकेशन और फाइनेंशियल टेक्नोलॉजीज के साथ जो कि टेररिस्ट ग्रुप्स डिप्लॉय करते हैं, बड़े आराम से टेररिज्म फैलाया जा सकता है। रेडिकलाइजेशन का रिस्क इंटरनेट और सोशल मीडिया के थ्रू बढ़ सकता है। क्रिप्टो करेंसीज के थ्रू और डार्क वेब के थ्रू और क्राउड फंडिंग प्लेटफॉर्म्स के थ्रू ये पर्टिकुलर टेरर ग्रुप्स अपनी फंडिंग करते हैं। और overall corona virus disease pandemic के समय पे जो फाइनेंशियल इनसिक्योरिटी आई है उसको भी कैपिटलाइज करते हैं ये टेररिस्ट। इन सबको यहाँ पे टैकल करने की जरूरत है। कहीं ना कहीं इन टेररिज्म नेटवर्क के साथ ड्रग्स और आर्म्स की ट्रैफिकिंग भी इन्वॉल्व है। क्योंकि टेररिज्म करने के लिए आपको बंदूकें चाहिए, गोलियाँ चाहिए, और वो बंदूकें गोलियाँ भी ओवरऑल कहीं ना कहीं टेररिज्म के साथ जुड़ी हुई हैं। साथ साथ टेरर नेटवर्क्स अपनी फंडिंग के लिए कभी-कभी ड्रग नेटवर्क्स का भी साथ लेते हैं, तो जो ड्रग माफिया है वो कहीं ना कहीं टेरर एलिमेंट्स के साथ जुड़ा हुआ है। इसी कंटेक्स्ट में अगर आप देखो तो जो अभी प्रपोज्ड हाई लेवल ब्रीफिंग है 14 दिसंबर और 15 दिसंबर को, वो सिक्योरिटी काउंसिल के मेंबर्स को एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करती है कि जो इंडिया ने काउंटर टेररिज्म कमेटी की मीटिंग कंडक्ट कराई थी मुंबई में और दिल्ली में, वहाँ पे जो बातचीत हुई थी, जो प्रोविजंस को सामने रखा गया था, उन प्रोविजंस को ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट किया जाए और ग्लोबल कम्युनिटी उनको अडॉप्ट करे। क्योंकि जब ग्लोबल कम्युनिटी उनको अडॉप्ट करेगी तभी हम एक कलेक्टिव फाइट ला पाएँगे टेररिज्म के अगेंस्ट। ठीक है भाई, आगे आ जाते हैं। GS paper 2 international relations. Follow ASEAN path on Myanmar, says Indonesian finance minister after New Delhi engages military rulers. देखिए, एशियन ने यह बोला है, खासकर इंडोनेशिया की, देखिए यहाँ पे जो इंडोनेशिया की फॉरेन मिनिस्टर है रेत्नो मारसूदी, इनका ये स्टेटमेंट है कि म्यांमार के ऊपर एशियान ने जिस पॉलिसी को अडॉप्ट किया है, बेटर रहेगा कि बाकी कंट्रीज इंक्लूडिंग इंडिया भी उसी पॉलिसी को अडॉप्ट करें, एक अलग रास्ता ना पकड़ें। क्योंकि अगर इंडिया जैसी कंट्रीज अलग रास्ता पकड़ेंगी तो एशियान ने जो भी रास्ता पकड़ा है वो कम इफेक्टिव हो जाएगा। अब सबसे पहले समझते हैं कि एशियान ने कौन सा रास्ता पकड़ा है। तो एशियान ने लाया था 5 पॉइंट कंसेंसस, जिसमें बोला गया था कि म्यांमार के अंदर इमीडिएट जितना भी वायलेंस हो रहा है उसको बंद करो, जितनी भी म्यांमार के अंदर पार्टीज है उनके बीच में डायलॉग होना चाहिए। म्यांमार के लिए हर कंट्री अपना एक स्पेशल इन्वॉय अपॉइंट कर सकती है। एशियन ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस प्रोवाइड करेगा म्यांमार को। Special envoy to visit Myanmar to meet all party, मतलब एशियन का स्पेशल एनवॉय म्यांमार जाएगा, वहां के मिलिट्री लीडर से बात करेगा और जो उनकी दूसरी सरकार थी ऑंग सैन सू की की, इनसे भी बात करेगा।
हालाँकि म्यांमार के मिलिट्री लीडर्स मिलने नहीं देते। अब एशियान चाहता है कि इंडिया भी यही अप्रोच अपनाए। ठीक है भाई। फरवरी 2021 में जो इलेक्टेड नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट थी, जिसको लीड करनी थी ऑंग सैन सू की, इसको डिसॉल्व कर दिया गया। हजारों की तादाद में लीडर्स को जेल में डाल दिया गया, हाउस अरेस्ट पे डाल दिया गया। ओके, तो इस कंटेक्स्ट में अब म्यांमार के मिलिट्री लीडर्स को साइडलाइन करना, वेस्टर्न कंट्रीज तो काफी हद तक सैंक्शंस लगा चुकी हैं, बट चाइना कुछ हद तक इंगेज कर रहा है म्यांमार के साथ, उसके साथ साथ रशिया भी कर रहा है। अब ऐसे केसेस में इंडिया अगर म्यांमार को सेग्रीगेट करता है तो इंडिया के लिए पोटेंशियल सिक्योरिटी इंप्लीकेशंस हो सकते हैं। अब आप समझो, म्यांमार के साथ इंडिया का एक पोरस बॉर्डर है और हमारा जो नॉर्थ ईस्ट का इलाका है वो बहुत हद तक अभी भी स्टेबल नहीं हुआ है, अनस्टेबल है। अभी आप देखो तो नॉर्थ ईस्ट में ट्राइबल सोसाइटी है, इन ट्राइबल सोसाइटीज में इंटर स्टेट बाउंड्री में डिस्प्यूट होने लगते हैं। आप अक्सर अगर देखते हो कि आसाम नागालैंड की बाउंड्री पर बवाल हो गया, आसाम मिजोरम की बाउंड्री पर बवाल हो गया। तो ऐसे केसेस में हम म्यांमार के साथ दुश्मनी नहीं मोल सकते हैं, क्योंकि फिर हमारे नॉर्थ ईस्ट के जो इंसर्जेंट ग्रुप्स हैं उनको म्यांमार में एक मदद सी मिलने लगेगी। ये इंडिया कभी भी अलाउ नहीं कर सकता। इसलिए इंडिया का म्यांमार के साथ बायलेटरली इंगेज करना बहुत ज्यादा जरूरी है, ये हमारी मजबूरी है। अब बाकी कंट्रीज कहीं ना कहीं इंडिया के ऊपर प्रेशर डालनी, खासकर जो एशियन ग्रुप है और उसके साथ साथ यूएस ने कहीं ना कहीं नई दिल्ली से ये बोला है और कुछ हद तक श्रीलंका से भी ये बोला है। क्या हुआ है, अभी बिम्स्टेक वर्चुअल समिट होनी है मार्च में, इसके लिए इनविटेशन दिया गया है म्यांमार के फॉरेन मिनिस्टर को। म्यांमार के फॉरेन मिनिस्टर बिलोंग करते हैं उनके मिलिट्री तबके को। तो अब इस कंटेक्स्ट में आपको समझना पड़ेगा कि दुनिया भर की सरकारें म्यांमार की मिलिट्री सरकार को रिकॉग्निशन नहीं दे रही हैं। उस बीच में इंडिया बिम्स्टेक समिट के लिए म्यांमार के फॉरेन मिनिस्ट्री को इन्वाइट करेगा, तो इससे क्या मिलेगी, म्यांमार की मिलिट्री सरकार को एक क्रेडिबिलिटी मिलेगी और वो क्रेडिबिलिटी यूएस और एशियन कंट्रीज देना नहीं चाहती। इंडिया ये बोल रहा है कि ऑलरेडी म्यांमार के अंदर चाइना बहुत हद तक मदद दे रहा है, उनके साथ बायलेटरली इंगेज कर रहा है, तो हम पूरी तरीके से म्यांमार को अकेले नहीं छोड़ सकते, सेग्रीगेट और आइसोलेट नहीं कर सकते। तो ये इंडिया अपने पर्सनल इंटरेस्ट, अपने नेशनल इंटरेस्ट के हिसाब से सोच रहा है और हमको सोचना भी चाहिए। अब इसी रिस्पेक्ट में देखो तो इंडोनेशिया के फॉरेन मिनिस्टर ने यह भी बोला है कि हमारे इंडिया के साथ भी कुछ बायलेटरल प्रोजेक्ट्स हैं, जैसे कि इंडोनेशिया की ऐसे प्रोविंस में सबांग पोर्ट डेवलप कर रहा है इंडोनेशिया के लिए कौन, इंडिया। ये चार साल का प्रोजेक्ट है। ये पर्टिकुलर जो सबांग पोर्ट है ना, वो इंडिया के साउदर्न मोस्ट इंदिरा पॉइंट से 200 किलोमीटर से भी कम की दूरी पे है। जो इंदिरा पॉइंट है ना, कैम्बल बे इंडिया का, उससे 200 किलोमीटर की कम दूरी पे है ये सबांग पोर्ट। तो इसको डेवलप कर रहा है कौन, आपका इंडिया। उसके साथ साथ अगर आप देखो तो एक पांच बिलियन डॉलर का Indo French joint venture project जो कि मेदान कुआला नामू एयरपोर्ट जो कि इंडोनेशिया में है, इसको बना रहा है। जीएमआर ग्रुप का कंसोर्टियम इसको मैन्युफैक्चर कर रहा है, तो ये भी आप कह सकते हो इंडिया की तरफ से एक असिस्टेंस है म्यांमार को। फिर एक 500 मिलियन डॉलर का सोलर पैनल एनर्जी प्रोजेक्ट भी इंडोनेशिया के अंदर इंडिया की कंपनीज बना रही हैं। <clears throat> उसके साथ साथ इंडिया और इंडोनेशिया का जो कॉपरेशन है वो इसलिए भी बढ़ रहा है क्योंकि दोनों ही ट्रॉयका के मेंबर्स हैं। ट्रॉयका क्या होता है? जी ट्वेंटी का पास्ट प्रेसिडेंट, जी ट्वेंटी का प्रेजेंट प्रेसिडेंट और जी ट्वेंटी का फ्यूचर प्रेसिडेंट, ये तीनों मिला दो तो ट्रॉयका बनेगा। आपको पता है कि ओवरऑल इस साल जी ट्वेंटी का प्रेसिडेंट बन चुका है इंडिया। पिछले साल कौन था? इंडोनेशिया। अगले साल कौन है ये बताओ नीचे कमेंट बॉक्स में। और ये तीन मिलके क्या बना देंगे? ट्रॉयका। तो troika refers to the top grouping within the G twenty which consist of current, previous and incoming presidencies. ठीक है भाई, जी ट्वेंटी की मीटिंग के लिए भी मिस्टर मोदी और इंडोनेशिया के प्राइम मिनिस्टर जोको विडोडो मिलेंगे। एशियन इंडिया समिट्स के लिए भी ये मिलेंगे 2023 में। मिस्टर मारसूदी ने बोला है कि जी ट्वेंटी के समय पे इंडोनेशिया का टास्क काफी मुश्किल हो गया था, रीजन बीइंग कि यूक्रेन रशिया वॉर चल रहा था। उसी कंटेक्स्ट में एक ज्वाइंट कम्युनिक इशू करा पाना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात थी। आगे आने वाले समय में ये प्रॉब्लम इंडिया भी यहाँ पे फेस करेगा। जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी इंडिया के पास आ चुकी है। पहली शेरपा ट्रैक मीटिंग पिछले हफ्ते हुई थी, इस हफ्ते फाइनेंस ट्रैक मीटिंग होगी। ओवरऑल सारी कंट्रीज जी ट्वेंटी के आपस में मिलेंगी। इंडिया इंडोनेशिया आपस में एक दूसरे के साथ बायलेटरल एंगेज कर रहे हैं। मिस्टर मारसूदी ये भी बोल रही हैं कि इंडिया और इंडोनेशिया दोनों नॉन अलाइंड मूवमेंट के फाउंडर थे, हम लोग ग्लोबल साउथ में यानी डेवलपिंग कंट्रीज में एक दूसरे के साथ इंगेज करेंगे। अच्छी अच्छी बातें भी उन्होंने बोली। फिर जीएस पेपर थ्री में Arunachal yields a potentially new song bird से रिस्पेक्ट में एक न्यूज है। देखिए, बर्ड वॉचर्स ने, जो बर्ड से रिलीजियस जो ऑर्निथोलॉजिस्ट हैं, उन्होंने अरुणाचल प्रदेश में एक नई सॉन्ग बर्ड को साइट किया। इसका नाम है लीजू रेन बैबलर। बेसिकली जो नीजू है, Lizu is the community of Arunachal Pradesh. एक ट्राइबल कम्युनिटी है अरुणाचल प्रदेश की जिसका नाम है लीजू, और उसी कम्युनिटी के नाम पे इस पर्टिकुलर बर्ड का नाम रखा गया है लीजू रेन बैबलर। एक एक्सपेडिशन टीम निकली थी छह बर्ड वॉचर्स की, जिनको आप ऑर्निथोलॉजिस्ट भी बोल सकते हो। अरुणाचल प्रदेश की एक रिमोट कॉर्नर से ये पर्टिकुलर फोटोज यहाँ पे ली गई और साउथ एशियन ऑर्निथोलॉजी नाम के एक जर्नल में ये छापी भी गई हैं। ये इंडियन बर्ड्स, इंडियन बर्ड्स नाम का जर्नल है, ठीक है ना। साउथ एशियन ऑर्निथोलॉजी से रिलेटेड ये स्टडी यहाँ पे छपी हुई है। अब ये जो रैन बेबलर नाम की बर्ड है, इसको आप ग्रे बेलीड रैन बेबलर भी बोलते हो, क्योंकि इसकी जो बेली है, जो पेट है, वो ग्रे कलर का है। ये म्यांमार में पाई जाती है, कुछ हद तक इसको चाइना में भी देखा गया है, थाईलैंड में भी देखा गया है। इंडिया में इससे पहले इसको सिर्फ एक बार देखा गया है अरुणाचल प्रदेश के इसी इलाके में 1988 में। उसके बाद से ये बर्ड अभी नजर आई है रिसेंटली। ये जो स्टडी है ये छह बर्ड वॉचर्स ने यहाँ पे पब्लिश की है। इंडिया के अंदर 1300 स्पेशीज बर्ड्स की पाई जाती है, जिसमें अलग-अलग प्रकार की पैसरीन बर्ड्स, वाटरफाउल्स और बहुत सारी और प्रकार की बर्ड है। India is actually a bird watchers paradise.
अगर आप देखो तो दुनिया की one of the most sought after birds भी इंडिया के अंदर पाई जाती हैं, यहाँ पे इनके नाम दे रखे हैं कुछ स्पेसिफिक के। वैसे तो तेरह तेरह सौ स्पेशीज हैं बर्ड की, आप याद भी नहीं कर पाओगे। Next GS paper two, government policies and intervention, clean Ganga changes course to conservation, tourism, livelihood. देखिए भैया, यूनियन गवर्नमेंट का जो फ्लैगशिप नमामि गंगे प्रोग्राम है, इसमें कंजर्वेशन, टूरिज्म और प्रोवाइडिंग इकोनॉमिक लाइवलीहुड, ये सारे फैसेट्स भी यहाँ पे जोड़े जा रहे हैं। ठीक है भाई, अगर आप देखो तो नमामि गंगे एक्टिविटीज को ऑर्गेनाइज करने के लिए रिसेंटली यहाँ पे एक मीटिंग हुई। इस मीटिंग को चेयर किया यूनियन जल शक्ति मिनिस्ट्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने, यूनियन जल शक्ति मिनिस्टर गजेंद्र सिंह शेखावत साहब ने। इन्होंने बोला कि टूरिज्म मिनिस्ट्री का एक प्लान है कि गंगा के आसपास एक कॉम्प्रिहेंसिव प्लान को एग्जीक्यूट किया जाएगा, जिससे टूरिस्ट, टूरिज्म तो गंगा के कोस्ट पे डेवलप किया ही जाएगा, साथ साथ ऑर्गेनिक फार्मिंग भी डेवलप की जाएगी, कल्चरल एक्टिविटीज भी डेवलप की जाएंगी। अर्थ गंगा के कंसेप्ट को ये पॉपुलराइज करेंगे। अब अर्थ गंगा क्या चीज है आपको पता ना, इकोनॉमिक्स को हिंदी में क्या बोलते हैं, अर्थशास्त्र। तो इसी कंटेक्स्ट में अर्थ गंगा मतलब गंगा से पोटेंशियल इकोनॉमिक एक्टिविटीज भी बाहर निकाली जाएंगी। गंगा के आसपास जो भी इकोनॉमिक पोटेंशियल है, चाहे वो टूरिज्म से रिलेटेड इकोनॉमिक पोटेंशियल हो, चाहे वो एग्रीकल्चर से रिलेटेड इकोनॉमिक पोटेंशियल हो, इन सबको गंगा के कोस्ट पे डेवलप किया जाएगा सस्टेनेबल तरीके से, जिससे गंगा गंदी भी ना हो और इसके आसपास रहने वाले लोग सस्टेनेबल बेसिस पे अपना लाइवलीहुड भी चला सके। और इसके बारे में दिसंबर 2019 की मीटिंग में भी प्रधानमंत्री मोदी जी ने बातचीत की थी गंगा टास्क फोर्स से रिलेटेड। तो अभी 8 दिसंबर को जो भी मीटिंग हुई है, इसमें टूरिज्म सर्किट डेवलप करने की बात की गई गंगा के किनारे, एग्जीबिशंस प्लान किए गए, 75 टाउन्स जो कि गंगा के किनारे आ रहे थे वहां पे फेयर्स लगाने की बात की गई। एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री ने बोला कि कैसे गंगा के किनारे ऑर्गेनिक फार्मिंग और नेचुरल फार्मिंग के कॉरिडोर्स बनाए जाएंगे, किस प्रकार से गंगा के किनारे ड्रेन और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के आप कह लो लेआउट को प्लान किया जाएगा, किस प्रकार से हम लोग एफॉरेस्टेशन को स्केल अप करेंगे गंगा के किनारे, कंजर्वेशन एफर्ट्स को स्केल अप करेंगे, गैंगेटिक रिवर डॉल्फिन को कंजर्व करेंगे। ये सब बातें ओवरऑल गंगा टास्क फोर्स ने बैठ के यहाँ पे डिस्कस की हैं। अब देखिए, डिस्कशन तो खूब हो रहा है, ग्राउंड लेवल पे इसका इंप्लीमेंटेशन कैसा होगा इसके ऊपर पहले भी सवाल था, इसके ऊपर आज भी सवाल है। फिर पावर मिनिस्ट्री भी यहाँ पे इंगेज कर रही, जो थर्मल पावर प्लांट्स हैं उनसे जो वेस्ट वाटर निकलता है उसको ट्रीट करके उसको फिर से रीयूज करना, किस प्रकार से रूरल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री गंगा में गिरने वाली छोटी-छोटी नदियों को, ट्रेडिशनल वाटर बॉडीज को रिज्यूविनेट करेगा, इसके ऊपर भी बातचीत की गई। क्योंकि ये सारे फैक्टर्स कंसोलिडेटेड बेसिस पे गंगा की प्योरिटी को इंश्योर करेंगे। ठीक है, कैसे गंगा के आसपास की हर डिस्ट्रिक्ट में एक साइंटिफिक प्लान के थ्रू डेवलपमेंट किया जाएगा, कैसे उसके आसपास के वेटलैंड्स को हेल्थ कार्ड प्रोवाइड किया जाएगा, वगैरह वगैरह बातें भी यहाँ पे की गई हैं। अगर आप देखो तो 2014 से लेके अब तक गंगा क्लीनिंग को लेके सरकार तीस हजार करोड़ रुपया एलोकेट कर चुकी है अलग-अलग प्रोजेक्ट्स को, जिसमें बिल्डिंग बनाना, सीवर्स को इंप्रूव करना, रिवर रेजुविनेशन एक्टिविटीज को इंप्लीमेंट करना। National mission for clean Ganga के अपडेटेड एस्टिमेट्स ये बोलते हैं कि 408 प्रोजेक्ट्स को national mission for clean Ganga के अंदर सैंक्शन दिया गया है, जिसमें 228 कंप्लीट हो चुके हैं, 132 आर इन प्रोग्रेस और बाकी कुछ टेंडरिंग की स्टेजेस पे भी हैं। Next GS paper two international relations. Turkey's Erdogan calls on Putin to establish Syrian corridor. Turkey के प्रेसिडेंट रसीद तैयब अर्दोगन साहब ने बोला है कि भैया टर्की का जो सीरिया के साथ बॉर्डर है वहां पे एक 30 किलोमीटर का सिक्योरिटी कॉरिडोर बनाना पड़ेगा। ये बातें टर्की के प्रेसिडेंट ने व्लादिमीर पुतिन से कही हैं। अब आप बोलोगे सर इसका लॉजिक समझ में नहीं आया, यहां टर्की, ठीक है ना, यहां सीरिया, नीचे इजराइल, इधर इधर आपका आ, कह लो लेबनान, इस तरफ जॉर्डन, रशिया तो कहीं इधर फार ईस्ट में जाके पड़ता है ना, नॉर्थ ईस्ट में, तो रशिया का से बातचीत टर्की क्यों कर रहा है सीरिया के रिस्पेक्ट में? क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि सीरियन सिविल वॉर में Russia is a very major component, ठीक है ना। सीरियन सिविल वॉर में रशिया का एक मेजर रोल है, रशिया की प्रॉपर आर्मी डिप्लॉयड है सीरिया के अंदर, तो कहीं ना कहीं सीरिया के अंदर कुछ भी हो रहा हो उसके रिस्पेक्ट में टर्की को रशिया से बात करनी ही पड़ेगी, और यही कर रहे हैं यहाँ पे अर्दोगन साहब। अर्दोगन साहब को प्रॉब्लम है कुर्दिश मिलिटेंट से, ठीक है ना भाई। अंकारा मतलब टर्की के अंदर कुर्दिश मिलिटेंट्स को टेररिस्ट माना जाता है। मिस्टर अर्डोगन ने यहां पे रीइटरेट किया कि there is an importance and urgency of creating a corridor in northern Syria, मतलब नॉर्दर्न सीरिया में हमें कॉरिडोर बनाना पड़ेगा in accordance with 2019 agreement between Turkey and Russia. क्या है कि चूंकि सीरिया के अंदर रशिया एक इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूएंट है, और अभी आपने देखा कि रशिया और यूक्रेन वॉर में सीरिया ने रशिया को सपोर्ट किया, तो कहीं ना कहीं सीरिया के अंदर रशिया की चलती है, ठीक है भाई। और आपको पता है कि सीरिया के अंदर ये कुर्दिश मिलिटेंट्स, तो ओवरऑल कुर्दिश मिलिटेंट्स के साथ भैया मिलना जुलना है रशिया का। अब इस कंटेक्स्ट में सीरिया सीधे रशिया से बातचीत कर रहा है और कह रहा है कि भाई तुमको जो कुर्दिश मिलिटेंट्स के साथ करना है करो, बट ये हमारे यहां पे नहीं आने चाहिए। तो टर्की को ना पीकेके पसंद आता है, पीकेके क्या है, कुर्दिस्तान वर्कर्स पार्टी, और ना ही टर्की को पसंद आता है वाईपीजी, यह है पीपल्स प्रोटेक्शन यूनिट, ठीक है ना भाई। ये दोनों ही ग्रुप्स टर्की को पसंद नहीं, दोनों ही ग्रुप्स बैन है टर्की के अंदर। इनफैक्ट पीकेके पिछले 38 साल से टर्की से लड़ाई कर रहा है, तो इस कंटेक्स्ट में टर्की ने, यूएस ने, यूरोपियन यूनियन ने पीकेके को एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर कर रखा है। वाईपीजी को यूएस ने या फिर यूरोप ने टेरर ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर नहीं किया है। अब सीधी बात है, मिस्टर रसिब तैयब अर्दोगन ने रिसेंटली कुर्डिश मिलिटेंट्स को लेके अपना स्ट्रॉन्ग, अपना स्टांस और ज्यादा स्ट्रेंथन कर लिया। आपको पता होना चाहिए रिसेंटली ही इस्तानबुल में एक टेरर अटैक हुआ। जी हाँ, इस्तानबुल में एक बम फटा, यहाँ पे छह लोगों की जान चली गई, डजन्स की तादाद में लोग वाउंडेड हो गए। ये आप कह लो एक रिहायशी इलाके में फंसा है इस्तानबुल में, शायद इस्तिकलाल स्ट्रीट पे फटा हुआ है, तो वहां पे काफी आबादी मतलब नुकसान पहुंचा। देखिए क्या है, इस्तानबुल एक तरीके से बहुत ही कल्चरल सेंटर है टर्की का, वहां पे बड़ी तादाद में टूरिज्म आता है। अब इस प्रकार से अगर टेरर अटैक्स होंगे ओवरऑल टर्की के अंदर, तो टर्की की जो इंटरनेशनल इमेज है वो भी खराब होती है। टर्की का जो you know एक टैग है कि भाई एक सेफ कंट्री है, वो टैग को नुकसान पहुंचता है। इसलिए टर्की अपने ओवरऑल इस पर्टिकुलर स्टांस को लेके बहुत ज्यादा एग्रेसिव हो रहा है। टर्किश मिलिटेंट्स के अगेंस्ट उन्होंने एक ग्राउंड ऑफेंसिव लॉन्च कर दिया है सीरिया में। In fact ground offence aerial attacks तो देखो टर्की कर ही रहा है इन कुर्डिश मिलिटेंट्स के against. At the same point of time Turkey ने यह भी बोला कि अपनी आर्मी भेज देंगे सीरिया के अंदर इन कुर्ड से लड़ने के लिए। लेकिन सीरिया के अंदर और भी प्लेयर्स हैं, रशिया है, यूएस है, जिनके साथ बायलेटरली इंगेज करता है टर्की। तो अभी के लिए ग्राउंड ऑफेंसिव तो यहाँ पे टर्की ने लॉन्च नहीं किया, एरियल ऑफेंसिव लॉन्च कर दिया। बहुत सारी एयर स्ट्राइक्स की हैं टर्की ने कुर्डिश मिलिटेंट होल्ड के ऊपर। ठीक है भाई, तो कुल मिला के यहाँ पे 2019 में एक डील साइन हुई थी टर्की रशिया के बीच में, जिसमें यह बोला गया था कि जो टर्किश बॉर्डर है और सीरिया के अंदर जो वाईपीजी फोर्सेज है, पीपल्स प्रोटेक्शन यूनिट की जो फोर्सेज हैं, इनके बीच में एक बफर जोन होगा और उस बफर जोन को सीरियन आर्मी और रशियन मिलिट्री पुलिस मैप करेगी। लेकिन ये बफर जोन प्रॉपर तरीके से अब तक बनाया नहीं गया है। बहुत बार ऐसा होता है कि जो कुर्डिश मिलिटेंट्स है ये इन्फिल्ट्रेट कर जाते हैं टर्की के अंदर और टर्की के अंदर जाके न्यूसेंस क्रिएट करते हैं, अनस्टेबिलिटी क्रिएट करते हैं, जिससे टर्की नाराज होता है। तो ये सब बातें हैं ओवरऑल। तो टर्की के रशिया के साथ अच्छे रिश्ते हैं और रशिया को प्ले में लेके सीरिया के इन कुर्डिश मिलिटेंट से अपने आप को दूर करना चाहता है टर्की। तो लेट्स सी यहाँ पे आगे क्या होता है। इनफैक्ट इन्हीं कुर्दिश मिलिटेंट्स को सपोर्ट देता है स्वीडन। इन कुर्दिश मिलिटेंट्स के कुछ लीडर स्वीडन में जाके बैठे हैं, इसलिए स्वीडन को नाटो की मेंबरशिप भी नहीं लेने देना है टर्की। तो ये कुछ आप कह लो पॉइंट्स है जिसके बारे में मैंने आपको यहाँ पे डिस्कशन किया। अब यहाँ पे आपको ग्रीन कलर में टर्की की बॉर्डर वॉल नजर आ रही है, ठीक है ना। नीचे की तरफ आपको सीरिया दिख रहा है, इदलिब, अलेप्पो, ये सब सीरिया की प्रोविंसेस, ऊपर की तरफ आपका टर्की है। यहाँ पे अगर आप देखो तो ये जो नीले नीले रंग का इलाका है ना, इस पर्टिकुलर इलाके में जो कि सीरिया में भी आता है, इराक में भी आता है, बड़ी तादाद में कुर्द लोग रहते हैं। और ये कुर्द लोग चाहते हैं कि थोड़ा टर्की से हिस्सा टूट के, थोड़ा इराक से हिस्सा टूट के, थोड़ा सीरिया से हिस्सा टूट के इनको अपनी अलग कंट्री मिल जाए। अब ऑब्वियस सी बात है, कोई भी कंट्री हो, चाहे वो टर्की हो, इराक हो, सीरिया हो, वो अपना हिस्सा तोड़ के तो नहीं देगी किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी के लिए। तो ये जो कुर्दिश इंसर्जेंसी है ये बहुत लंबे समय से जारी है और टर्की बिल्कुल भी इस कुर्दिश इंसर्जेंसी को पसंद नहीं करता। आ जाते हैं एडिटोरियल के ऊपर। पहला, अच्छा, वीडियो पे लाइक और शेयर का बटन नहीं दबाया दोस्तों तो रिमाइंड कर दे रहा हूँ, प्लीज दबा दीजिएगा। The role of China test in India's grand strategy, Happyman Jacob साहब ने इस पर्टिकुलर आर्टिकल को लिखा है। देखिए, इसमें मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में चीज़ें आपके साथ डिस्कस नहीं करूंगा, बहुत ज़्यादा डिटेल में डिस्कस करने के लिए ज़्यादा कुछ है भी नहीं। यहाँ पे एक्चुअली में हैप्पीमैन जैकब साहब ने क्वेश्चन उठाया कि इंडिया को अपना सबसे पोटेंशियल एडवर्सरी कैसे समझना चाहिए। तो हर चीज को घूम फिर के हैप्पीमैन जैकब साहब चाइना की बात करें, मतलब इंडिया को जब भी अपनी स्ट्रेटेजाइज डिसीजन मेकिंग लेनी है तो किसके कंटेक्स्ट में इंडिया सोचेगा? चाइना के कंटेक्स्ट में सोचेगा। इस समय पे कंटेम्प्रेरी बेसिस पे चाइना इंडिया का प्रिंसिपल स्ट्रेटेजिक कॉन्ट्रडिक्शन है। चाहे कितने भी और चैलेंजेस हो इंडिया के सामने, चाहे वो पाकिस्तान हो, चाहे इंडिया के अंदर की इंटरनल इंसर्जेंसीज हो, ये सब सेकेंडरी कॉन्ट्रडिक्शंस में आते हैं। इंडिया का जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो क्या है? वो है आपका चाइना, ठीक है ना भाई। तो इंडिया कोई भी डिसीजन ले फॉरेन पॉलिसी के फील्ड में, तो लॉन्गर रन में एक चाइना टेस्ट इंडिया के हर फॉरेन पॉलिसी के डिसीजन में बहुत ज्यादा जरूरी है। एक एनालिटिकल टूल के रिस्पेक्ट में हमें चाइना टेस्ट को करना पड़ेगा, तभी जाके हम कोई भी पॉलिसी ले रहे हैं उसकी पॉलिसी यूटिलिटी हमको पता चलेगी। तो अब देखिए, from an operational point of view the China test consist of three distinct element. कौन से एलिमेंट की बात करेंगे? First, an assessment of how a certain Indian decision or a specific regional development squares with the Chinese regional interest or strategy. Second, an assessment of whether India's decision or a certain regional development would require India to make modification at the level of secondary contradiction. And third, assessment of whether this would require any major policy changes internally. बोल बच्चन टाइप की यहाँ पे बहुत सारी बातें बोल दी। कुल मिला के बोलने की कोशिश क्या कर रहे हैं कि रीजनल डेवलपमेंट में अगर कोई हो रहा है तो उससे इंडिया अपने इस आसपास के रीजन में क्या इंटरेस्ट मीट कर सकता है और चाइना किस प्रकार से इंडिया के आसपास के रीजन में अपना इंग्रेस करने की कोशिश करता है। प्लस चाइना के साथ डील करते वक्त ओवरऑल जब भी हम कोई पॉलिसी डिसीजन लेते हैं तो सेकेंडरी कॉन्ट्रडिक्शन पे क्या फर्क पड़ेगा, जैसे पाकिस्तान के साथ जो हमारा चलन चल रहा है उस पर क्या फर्क पड़ेगा, इंटरनल इंसर्जेंसी पे क्या फर्क पड़ेगा, ये हमें देखने की जरूरत है। और इससे रिलेटेड हमें पॉलिसी चेंजेस क्या करने पड़ेंगे ये हमें देखने के लिए जरूरत है। अब देखिए, इसका एक मैनिफेस्टेशन ये बता रहे हैं कि इंडिया ने वॉशिंगटन मतलब यूएस के साथ अपने रिश्ते अच्छे किए, तो जब हम यूएस के साथ रिश्ते अच्छे करेंगे तो उससे चाइना के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ेगा। बहुत सारे पॉलिटिकल और आप कह लो इंटरनेशनल पॉलिसी के पंडित्स का ये बोलना है कि चूंकि इंडिया यूएस के साथ बहुत ज़्यादा इंगेज कर रहा है, इसीलिए लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल 2020 का इनग्रेस चाइना ने किया इंडिया के साथ। अगर ओवरऑल इंडिया यूएस से अपनी दूरी बना के रखता तो शायद एलएसी पे इंक्रोचमेंट 2020 में चाइना ना करता। तो चाइना कहीं ना कहीं नर्वस है कि इंडिया यूएस के साथ बहुत ज़्यादा बायलेटरली इंगेज कर रहा है, इसलिए चाइना ने ये इंक्रोचमेंट किया। एक ये व्यू पॉइंट यहाँ पे दिया जा रहा है। दूसरा, एक और व्यू पॉइंट यहाँ पे दिया जा रहा है। रिसेंटली आपने देखा है कि यूएसए पाकिस्तान के साथ इंगेज करता हुआ नजर आया। इस बात को लेकर इंडिया के अंदर लोग काफी नाराज हैं। हैप्पी मैन जैकब साहब एक अल्टरनेटिव व्यू पॉइंट दे रहे हैं। हैप्पी मैन जैकब साहब ये बोल रहे हैं कि बहुत जरूरी है कि यूएसए कुछ हद तक पाकिस्तान के साथ इंगेज करे। अगर यूएसए कुछ हद तक पाकिस्तान के साथ इंगेज करेगा तो पाकिस्तान पूरी तरीके से चाइना के खेमे में नहीं जाएगा। अगर यूएस यहाँ पे पाकिस्तान को पूरी तरीके से आइसोलेट कर देता है तो पाकिस्तान पूरी तरीके से चाइना के खेमे में चला जाएगा और फिर वो इंडिया के लिए एक पोटेंशियल एडवर्सरी वाली कंडीशंस लाके खड़ी कर सकता है। तो बेटर ये रहेगा कि यूएस कुछ हद तक पाकिस्तान के साथ इंगेज करता रहे ताकि चाइना पाकिस्तान बॉनहोमी एक लिमिट से ज़्यादा ना बढ़ पाए। कुछ इस प्रकार की भी बातें यहाँ पे ऑथर कर रहा है। फिर ओवरऑल यहाँ पे ऑथर बात कर रहा है रशिया और यूक्रेन के वॉर के रिस्पेक्ट में। इस समय पे वेस्टर्न कंट्रीज इंडिया के ऊपर प्रेशर डाल रही कि आप रशिया के साथ हर प्रकार के रिश्ते तोड़ दीजिए, लेकिन इंडिया ने उस बात को माना नहीं है। कल की डेट में अगर हम यूएस प्रेशर के अंदर रशिया के साथ रिश्ते तोड़ देते हैं, बहुत जनरल सी बात बोल रहे हैं हैप्पी मैन जैकब साहब, तो रशिया पूरी तरीके से चाइना के खेमे में चला जाएगा। नो डाउट धीरे धीरे रशिया और इंडिया के जो ट्रेडिशनल रिश्ते थे वो थोड़े when down कर रहे हैं, उतने अच्छे नहीं बचे हैं आज की डेट में, बट फिर भी एग्जिस्ट करते हैं। अब अगर हम वेस्टर्न प्रेशर के अंदर आके पूरी तरीके से रशिया को आइसोलेट कर देते हैं तो जो भी हमें वेपन्स की स्ट्रैटेजी, जो स्ट्रेटेजिक मदद मिल रही है रशिया की तरफ से, जो कॉन्टिनेंटल एक्सेस मिल रहा है रशिया का, अब वो कॉन्टिनेंटल एक्सेस हमको सीधे लैंड से नहीं मिल रहा है बट समुद्री रास्ते से तो मिल रहा है ना, वो पूरा का पूरा चला जाएगा। और रशिया भी एक लिमिट से ज़्यादा स्ट्रेटेजिक स्पेस में चाइना को इंपॉर्टेंस नहीं देना चाहता, तो लॉन्ग टर्म में रशिया इंडिया के डिप्लोमेटिक रिश्ते बने रहें ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि कहीं ना कहीं इंडिया के लिए रशिया एक बफर की तरह काम करेगा, रशिया के लिए इंडिया एक बफर की तरह काम करेगा। ओवरऑल चाइना के ऊपर जो ओवर डिपेंडेंस है रशिया की वो कुछ हद तक ज़रूर यहाँ पे कम होगी। तो कुछ इस प्रकार की बातें यहाँ पे कही गई हैं। तो चाइना को अगर हमें देखना है तो बहुत सारे एंगल से देखना पड़ेगा, फिर चाहे वो रशिया का एंगल हो, फिर चाहे वो यूएस का एंगल हो, फिर चाहे वो ताइवान का एंगल हो, फिर चाहे वो पाकिस्तान का एंगल हो। अब एक व्यू पॉइंट यहाँ पे ये भी बनता है कि अगर हम पाकिस्तान के साथ अपने रिश्ते सुधार लें तो कहीं ना कहीं भी हम पाकिस्तान को रोक सकते हैं चाइना के में जाने में, लेकिन उस बात के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि पाकिस्तान का जो इस्टेब्लिशमेंट है, पाकिस्तान की जो पब्लिक एथो है, वो एंटी इंडिया सेंटीमेंट पे चलती है। तो जो चीज़ चली है एंटी इंडिया सेंटीमेंट पे रही है, उस पर हम किसी भी प्रकार के पॉलिसी डिसीजन के लिए, फ्यूचर पॉलिसी डिसीजन के लिए बैंक नहीं कर सकते। ठीक है भाई, आ जाते हैं अगले आर्टिकल पे। The narrative of a post truth world. Atanu Biswas साहब, professor of statistics and Indian Statistical Institute Kolkata में उन्होंने लिखा। ये बेसिकली गैस लाइटिंग टर्म के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं। 2017 में एक ओपिनियन छपा सीएनएन में, उसको लिखा world affairs columnist Frida Ghitis ने। अब इन्होंने लिखा क्या, the fact is Trump has become America's gaslighter in chief. अब यहाँ पे ओवरऑल गैस लाइटर शब्द का मतलब क्या, ठीक है ना, इस मतलब को समझाने के लिए बहुत सारे पास्ट और प्रेजेंट इंस्टेंसेस को यहाँ पे कोट कर रहा है इस आर्टिकल का ऑथर। देखिए अगर आप देखो तो अगर आप गैस लाइटिंग शब्द की बात करो, गैस लाइटिंग शब्द का ओरिजिन निकलता है 1930 से। ये गैस लाइटिंग नाम का शब्द एक कल्चरल टच स्टोन बन गया 2010 में। 2016 के यूएस प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस में गैस लाइटिंग नाम के शब्द को बहुत इस्तेमाल किया, क्योंकि जिस प्रकार से डोनाल्ड ट्रंप अपने डिसेप्टिव बिहेवियर को ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट करता था, इसको बोला गया गैस लाइटिंग। मतलब डोनाल्ड ट्रंप का जो इरेटिक बिहेवियर था, इसे किस शब्द से ओवरऑल इन्फर किया गया? गैस लाइटिंग शब्द से, ठीक है ना। फेक न्यूज को फैलाना। फिर ब्रेग्जिट के समय पे यूके की सरकार ने जिस प्रकार से ब्रेग्जिट को हैंडल किया, उसको भी गैस लाइटिंग शब्द से डिनोट किया गया। 1969 में साइकोलॉजिकल लिटरेचर में गैस लाइटिंग नाम के शब्द को पहली बार प्रधान इस्तेमाल किया गया। तो 2018 तक ये गैस लाइटिंग नाम का शब्द कई बार इस्तेमाल किया जा चुका है। 2018 में ऐसा बोला गया कि गार्जियन ने बज़वर्ड को, मतलब गैस लाइटिंग को बज़वर्ड की तरह डेजिग्नेट किया। ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने 2018 में वर्ड ऑफ द ईयर के लिए गैस लाइटिंग शब्द को नॉमिनेट किया था, लेकिन एक्चुअली में 2020 में मेरियम वेबस्टर डिक्शनरी ने गैस लाइटिंग शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर बोला, क्योंकि इसका जो ऑनलाइन सर्चेस थी वो 1740% बढ़ चुकी थी। अब आपने बोला सर गैस लाइटिंग शब्द तो बड़ा फेमस है, इसका मतलब क्या है? मेरियम वेबस्टर डिक्शनरी के हिसाब से In this age of misinformation, of fake news, conspiracy theory, Twitter trolls and deepfakes, gaslighting has emerged the word of our time. मतलब गैस लाइटिंग आज की डेट में एक ऐसा मैनिपुलेशन है जो आपको आपकी ही मेमोरी, आपकी ही सोच को कॉन्ट्रडिक्ट करने के लिए मजबूर कर देगा। इसको समझने के लिए, इस शब्द के मतलब को समझने के लिए हम थोड़ा हिस्ट्री में जाते हैं। 1938 में एक प्ले आया था गैस लाइट नाम का। इसको British playwright Patrick Hamilton ने लिखा था। उसमें एक शादी के अंदर जो एक पति होता है, एक विक्टोरियन हस्बैंड होता है, वो बार-बार अपनी वाइफ को मैनिपुलेट करता है और उस वाइफ की प्रॉपर्टी को हड़पने के लिए उस वाइफ को यह भरोसा दिलाता है कि तुम पागल हो, तुम ठीक तरीके से चीजों को समझ नहीं पाती हो। मतलब वो अपनी वाइफ को धोखा देता है, उसको नीचा दिखाता है, उसको पागल साबित करने की कोशिश करता है, कंफ्यूज करता है और उसके बेसिस पे उसकी प्रॉपर्टी हड़पने की कोशिश करता है। तो गैस लाइटिंग प्ले से इस गैस लाइटिंग शब्द का उदय हुआ। मतलब गैस लाइटिंग एक इंसिडेंट नहीं है, ये एक प्रोसेस है जिसमें कंफ्यूजन, झूठ बोलना, डिसेप्शन, आइसोलेशन, एक्यूजेशन, मैनिपुलेशन, हर चीज जुड़ी हुई है। आप धोखे से किसी को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश कर रहे हो। अगर एक इंडिविजुअल को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश कर रहे हो, जैसे ये जो प्ले था इसमें एक हस्बैंड अपनी वाइफ को इन्फ्लुएंस कर रहा था गलत तरीके से धोखा देके। जब एक लीडर बड़े स्केल पे पूरी की पूरी आबादी को डिसीव करने की कोशिश करता है, उसको धोखा देने की कोशिश करता है, उससे झूठ बोलता है, तो उसको आप बोलते हो कलेक्टिव गैस लाइटिंग। इसी कंटेक्स्ट में देखो तो डोनाल्ड ट्रंप का जो राज था डोनाल्ड ट्रंप ने व्हाइट और ब्लैक के आबादी आधार पर बहुत सारी करो लड़ाई कराई यूएस के अंदर। यूएस के अंदर इमिग्रेंट्स की अगेंस्ट एक वेव सी खड़ी कर दी, मैक्सिको के साथ एक वॉल बनाने की बात कर दी। तो ओवरऑल गैस लाइटिंग को डोनाल्ड ट्रंप के साथ एसोसिएट किया गया कि डोनाल्ड ट्रंप धोखा दे रहा है अपनी आबादी को, उनसे झूठ बोल रहा है, डिसेप्शन कर रहा है उनके साथ, उनको कंफ्यूज कर रहा है, मैनिपुलेट कर रहा है। तो अब आप समझ गए होंगे कि इस गैस लाइटिंग शब्द का मतलब क्या है। इनफैक्ट 2021 के अपने paper post truth politics and collective gaslighting में नताशा रेडजिक ने लिखा कि जो पोस्ट ट्रुथ पॉलिटिक्स है, it fundamentally undermine epistemic autonomy in a way that is similar to manipulative technique known as gaslighting. मतलब मैनिपुलेटिव टेक्निक है ये गैस लाइटिंग। इस गैस लाइटिंग में आप झूठ बोल के ओवरऑल दूसरों को डिसीव करके, डिसेप्शन मैनिपुलेशन का इस्तेमाल करके सच्चाई से लोगों को दूर लेके जा रहे हो और अपनी ही कोई आप कह लो थॉट प्रोसेस को वहां पे प्रमोट कर रहे हो, अपने किसी वेस्टेड इंटरेस्ट को यहाँ पे प्रमोट कर रहे हो। तो बेसिकली ये गैस लाइटिंग, जैसे 1944 में उस प्ले में वो पति अपनी पत्नी को जबरदस्ती कंफ्यूज कर रहा था, उसको ये याद दिला रहा था, भरोसा दिलाने की कोशिश कर रहा था कि तुम पागल हो चुकी हो, तो वो अपनी पत्नी को डिसीव कर रहा था, मैनिपुलेट कर रहा था, जबकि वो पागल थी भी नहीं, वो परफेक्टली नॉर्मल थी। उसी प्रकार से जब ये लीडर बड़े स्केल पे करता है तो उसको कलेक्टिव गैस लाइटनिंग बोलते हैं। तो ये था ओवरऑल इस पर्टिकुलर आर्टिकल का ऑब्जेक्टिव। आगे आ जाते हैं क्लेरिकल शरिया एब्सोल्यूटिज्म। अब देखिए अफगानिस्तान के जो सुप्रीम लीडर हैं हिबतुल्लाह अखंडजादा, इन्होंने शरिया कंडीशंस ऑफ हुदूद को यहाँ पे, मतलब क्राइम्स अगेंस्ट गॉड, ठीक है ना, क्राइम्स अगेंस्ट गॉड के रिस्पेक्ट में भाई आपको सजा दी जाएगी। अगर आपने भगवान बनाया द्वारा बनाए गए किसी नियम कानून को वायलेट किया तो आपको सजा दी जाएगी। इन सजाओं को यहाँ पे डिक्लेयर किया तालिबान के लीडर हिबतुल्लाह अखुंदज़ादा में, ठीक है ना। अब इसमें बहुत प्रकार की चीजें हैं, जैसे कि अगर कोई औरत या आदमी अपनी शादी के बाहर किसी के साथ सेक्सुअल रिश्ता बनाता है तो उसको सजा दी जाएगी, ठीक है। अगर वो चोरी करता है, एडल्टरी करता है, अब एडल्टरी अपने आप में एक बड़ा सब्जेक्टिव टर्म है। कुछ जगहों पे एडल्टरी का मतलब ये होगा कि एक मैरिड मैन या वुमेन अपनी शादी के बाहर रिश्ता बना रहा है। कुछ जगहों पे एडल्टरी का मतलब ये होगा कि उसने एक लड़की को देख भर लिया। जैसे कि अफगानिस्तान में तालिबान के रूल के अंदर अगर एक लड़का एक लड़की अननोन है, शादीशुदा है और वो किसी भी मैटर को लेके बातचीत करें, हो सकता है ये बातचीत कर रहे हो कि भाई हमारी पीएचडी में डॉक्टोरल थीसिस सबमिट करनी है, इस बात पे कहो किसी तालिबान के लीडर का दिमाग खराब हो जाए, बोले तुमने एडल्टरी की है, कुछ भी हो सकता है ना भाई। जब आप कंजर्वेटिज्म की एक्सट्रीम पे पहुंच जाओगे तो फिर तो आप कुछ भी बकवास सोचोगे। ऐसे केसेस में रिसेंटली अगर ये देखने को मिला है कि तालिबान रूल अफगानिस्तान के अंदर 11 मेन और 3 वुमेन को पब्लिकली फ्लॉग किया गया तालिबान के द्वारा। तो इस्लाम की टीचिंग्स को बहुत ही नैरो प्रकार से इंटरप्रेट कर रहा है तालिबान, ऐसा यहां पे बताया जा रहा है ऑथर के द्वारा। और ये सिर्फ तालिबान रूल अफगानिस्तान में नहीं हो रहा है, सूडान में भी कुछ इस प्रकार का हुआ है कि एडल्टरी के लिए एक औरत को पत्थर मार मार के मौत की सजा सुनाई गई। इनफैक्ट रिसेंटली इंडोनेशिया के अंदर भी मैरिज के बाहर अगर आप सेक्स करते हो तो आपको एक साल तक की जेल की सजा हो सकती है। तो बहुत सी मुस्लिम कंट्रीज में कुरान एंड बुक्स ऑफ हदीस का गलत इंटरप्रिटेशन हो रहा है, ये बात यहाँ पे बोल रहे हैं ए फैजुर रहमान साहब। He is the secretary general of the Islamic Forum for the Promotion of Modern Thought. हुदूद को यहाँ पे मिसरिप्रेजेंट किया जा रहा है, प्रॉफिट साहब की टीचिंग को यहाँ पे गलत प्रकार से आप कह लो मिस इंटरप्रेट किया जा रहा है। अब क्या है देखिए, मुस्लिम ज्यूरिस्ट, मुस्लिम ज्यूरिस्ट मतलब मुस्लिम लीगल जो स्कॉलर्स थे, उन्होंने ओवरऑल हुदूद नाम से प्रोसिक्यूटेबल ऑफेंसेस, देखिए हुदूद क्या है, these are prosecutable offences against Allah. अल्लाह ने जो भी कोड ऑफ कंडक्ट बनाया है अपने फॉलोअर्स के लिए, उनको जो वायलेट करेगा, ठीक है ना, वो हुदूद करेगा, और अगर आपने हुदूद किया तो उसके अगेंस्ट आपको सजा मिलेगी, जिसको आप बोलते हो कीसा। कीसा मतलब जस्टिफाइड रिटेलिएशन। अब ये गलतियाँ क्या क्या हो सकती हैं? एडल्ट्री, फॉर्निकेशन, थेफ्ट, चोरी, unproved allegation of unchastity, apostasy and even blasphemy. तो इस प्रकार की अगर आप गलतियाँ करते हो तो आपके अगेंस्ट आपको सजा दी जाएगी। अब ऑथर साहब यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि अगर आप कुरानिक हुदूदुल्लाह देखोगे तो उसमें लिमिटेड चीजों के लिए गलती की सजा दी, जैसे रमजान की फास्टिंग के रिस्पेक्ट में आप नियम तोड़ते हो, इनहेरिटेंस राइट से नियम तोड़ते हो, राइट ऑफ डिवोर्स वुमेन से नियम तोड़ते हो। अब प्रॉफिट साहब ने जो नियम कानून यहाँ पे बनाए और प्रॉफिट साहब के जाने के बाद जो मुस्लिम कैलिफेट आई और उसके अंदर जो धर्म गुरु थे, क्लर्जी थे, उन्होंने जो, जो नियम कानून बनाए उनमें बहुत फर्क है। कहीं ना कहीं प्रॉफिट साहब ने जो नियम कानून बनाए थे वो इतने ज्यादा एक्सट्रीम या कंजर्वेटिव नहीं थे। बाद में जो मुस्लिम क्लर्जी आई, जो धर्म गुरु आए, उन्होंने ओवरऑल इन रिलीजियस टीचिंग्स को अपने अपने हिसाब से डेसिफर किया, एक अलग ही प्रकार के नियम कानून बना के रख दिए। जैसे कि फॉर्निकेशन और एडल्ट्री के बीच में डिफरेंस करना। तो अगर आपने फॉर्निकेशन किया है तो भैया आपको 100 कोड़े मारे जा सकते हैं और वो जो 100 कोड़े होंगे वो आपकी जान तक ले सकते हैं। खास बात दोस्तों यहाँ पे ये है कि जो कोड़े मारने वाला क्राइम है, इसमें कोड़े आज की डेट में जो हंटर जो व्हिप मारता है वो आपने पिक्चरों में देखी होगी, लेकिन प्रॉफिट साहब के समय पे जो रिफ विफ हुआ करती थी वो अलग हुआ करती थी। प्रॉफिट साहब के समय पे जो विप थी उसमें एक ट्विस्टेड क्लॉथ होता था, टू पाम लीफ स्टॉक्स होती थी। तो उस समय पे बेसिकली इनके थ्रू मार के और बहुत सारी जगहों पे एक लीनियंट व्यू लेके प्रॉफिट साहब ये से, मतलब आप कह लो लेसन देते थे सबको कि ठीक है भाई, अगर आप माफी करोगे तो कहीं ना कहीं एक इंसान के सुधरने के चांसेस ज्यादा हैं। उसको कॉर्पोरल पेन देने की बजाय प्यूनिटिव डिजाइस के बिहाफ पे आप उसको सेल्फ, आ, कह लो यू नो सजा का, आ, वो अपना पश्चाताप करने की वो दीजिए, अथॉरिटी दीजिए, उसको एक मतलब अपॉर्चुनिटी दीजिए।
आज की डेट में डॉक्ट्रिन्स ऑफ लेनिटी बचे नहीं है। प्रॉफिट साहब के समय पे डॉक्ट्रिन्स ऑफ लेनिटी होता था। प्रॉफिट साहब हर चीज में सजा देने पे भरोसा नहीं रखते थे। आज की डेट में कोई भी चीज़ हो जाए, जैसे सेक्सुअल इमोरलिटी हो जाए, और पहले के समय पे ओवरऑल कहीं ना कहीं सेक्सुअल इमोरलिटी को और इन सब चीज़ों को उतने ज़्यादा स्ट्रिक्ट तरीके से नहीं लिया जाता था। बाद के लीगल मुस्लिम जूरिस्ट ने ओवरऑल जो इस्लामिक टीचिंग से उनको इतना ज़्यादा कंजर्वेटिव कर दिया कि ओवरऑल ये जो इस्लाम के अंदर एक्चुअल आप कह लो जो कंजर्वेटिज्म है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, जो एंटी वुमेन वाला सेंटिमेंट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया। तो ये सब बातें यहाँ पे बोली जा रही। मतलब कुल मिला के ऑथर का ये बोलना है कि एक्चुअली में प्रॉफिट साहब ने और कुरान ने जो टीचिंग्स दी हैं उन टीचिंग्स को गलत प्रकार से आगे बढ़ा दिया, एग्रेगस वे से एग्रवेट कर दिया क्लरिकल शरिया ने, जो कि बिल्कुल भी गलत है। पहले इस समय पे ना कुरान में, ना ही हदीस की टीचिंग्स में और ना ही प्रॉफिट साहब की टीचिंग्स में ऐसा कुछ था, लेकिन आज के समय पे जो क्लरिकल क्लर्जी है उसने उसको अलग तरीके से इंटरप्रेट किया और ये गलत इंटरप्रिटेशन कई सदियों से चला जा रहा है और ये आगे कैरी फॉरवर्ड हो रहा है, जिसको ठीक करने की यहाँ पे ज़रूरत है। तो ये सब बातें ओवरऑल यहाँ पे बता रखी है। फिर tug of war to attract Hindu voters, इसके बारे में मैंने अलग से डिस्कस नहीं किया है। पीटी उषा जी की बात करते हैं, ठीक है ना। पीटी उषा जी की अगर आप देखो तो एक समय पे पीटी उषा जी ने एशियन गेम्स में इतनी तगड़ी परफॉर्मेंस दी थी कि जो मद्रास मैंगलोर मेल है, ये इनका होम टाउन पयोली था नॉर्थ केरला में, वहां पे रुकती नहीं थी, बट पीटी उषा को ऑनर करने के लिए इसको पयोली में रोका गया। लॉस एंजलिस उन्नीस सौ चौरासी के ओलंपिक्स में 400 मीटर हर्डल्स में बहुत कम से चूक गई थी पीटी उषा, नहीं तो वो वहां पे ब्रॉन्ज जीत जाती। आज के समय पे पीटी उषा को इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन का प्रेसिडेंट बना दिया गया, तो अपने आप में एक बड़ी बात है। एक अच्छी बात इसलिए भी है कि हमारी स्पोर्ट्स गवर्नेंस में जो पैट्रियार्की जुड़ी हुई है उससे हम थोड़ा अलग हट पा रहे हैं। एक वुमेन लीडर यहाँ पे ओवरऑल प्रेसिडेंट बन के आ रही है इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की, अच्छी बात है। रिसेंटली अगर आप देखो तो इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन में बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल इंटरफेरेंस था, ठीक है ना, लेकिन अभी वो भी कुछ कुछ हद तक ठीक होता नजर आ रहा है। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने ओवरऑल कुछ यहाँ पे you know ban वगैरह लगाए थे, जिसके चलते कहीं ना कहीं चेंज ऑफ गार्ड हुआ है। और ओवरऑल आप देखो तो अच्छा रिप्रेजेंटेशन देखने को मिल रहा है इस समय पे इंडियन ओलंपिक कमेटी में। ऑलरेडी एक नॉमिनेटेड राज्यसभा मेंबर है पीटी उषा, और चूंकि इनका जो लेटेस्ट स्पोर्टिंग एलिवेशन आया है ये कहीं ना कहीं चीजों को ग्राउंड लेवल पर सुधार सकता है, चूंकि स्पोर्ट्स की रियल प्रॉब्लम को समझती है पीटी उषा। आज की डेट में जो स्पोर्ट्स के स्टेडियम है वो लोन एक्सपो में इस्तेमाल होते हैं, म्यूजिक कॉन्सर्ट्स में इस्तेमाल होते हैं। जो यंग एथलीट्स हैं वो ग्राउंड लेवल पे परफॉर्म करने के लिए या गोल्ड मेडल जीतने के लिए नहीं खेलते। उनको ऐसा लगता है कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, नेशनल लेवल पे या इंटरनेशनल लेवल पे थोड़ा अच्छा परफॉर्मेंस कर लो तो किसी पब्लिक सेक्टर कंपनी में एक नौकरी तो मिल ही जाएगी सब इंस्पेक्टर की स्पोर्ट्स कोटे के थ्रू। ये सब बातें पीटी उषा जानती हैं। तो इन स्पोर्ट्स पर्सन्स के अंदर, इन यंग एथलीट्स के अंदर एक नेशनल सेंटिमेंट लाने की जरूरत है। ओवरऑल नीरज चोपड़ा और अभिनव बिंद्रा टाइप इनको यहाँ पे आप कह लो इंस्पायर करने की जरूरत है, ताकि ये किसी स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव के लिए ना खेले।
अभी के लिए क्या है कि नेशनल लेवल पे थोड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दिखा दो तो एक सरकारी नौकरी मिल जाएगी, वो थॉट प्रोसेस नहीं होना चाहिए। वो थॉट प्रोसेस यहाँ पे जेन्युइन होना चाहिए, एक स्पोर्ट्स में एक्सेल होने का होना चाहिए। और इस चीज़ के लिए जो पायोली एक्सप्रेस है, पीटी उषा है, ये काफ़ी कुछ कर सकती हैं, ऐसा कुछ बताया जा रहा है। और final article, executive legislature clashes are bad signs for Peru democracy. Peru में लास्ट साल पेड्रो कैस्टिलो बने थे प्रेसिडेंट। पिछले पांच सालों में पेरू में चार प्रेसिडेंट आ चुके हैं। पेरू के अंदर करप्शन वगैरह के बहुत सारे इल्जाम थे। तो ये जो पेड्रो कैस्टिलो थे, फॉर्मर स्कूल टीचर थे, इनके पास किसी भी प्रकार का एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपीरियंस था नहीं। तो इन्होंने बोला कि मैं पेरू की क्रॉनिक इकोनॉमिक प्रॉब्लम से लड़ूंगा, करप्शन से लड़ूंगा, ओवरऑल पेरू के अंदर चीज़ों को सुधारने की कोशिश करूंगा। बहुत सारे इस प्रकार के प्रोमिसेस यहाँ पे पेड्रो कैस्टिलो ने किए। अब उन्होंने पूरा किया नहीं किया, इसको समझने की यहाँ पे कोशिश करते हैं। पूरा करने से पहले इनका कांग्रेस के अंदर इंपीचमेंट होने लगा, मतलब इनको इनकी कुर्सी से हटाए जाने की बात करी जाने लगी। अब इंपीचमेंट में एक लीडर को अगर उसके बाकी इलेक्टेड साथी हटा रहे हैं तो उसको हट जाना चाहिए, लेकिन यहाँ पे पेड्रो कैस्टिलो ने अलग ही लेवल का रुख अपना लिया। इनके ऊपर करप्शन के चार्जेस थे, क्रिमिनल ऑर्गेनाइजेशन रन करने के चांसेस थे। तो पेड्रो कैस्टिलो ने क्या किया, पुराने पॉलिटिकल एलिट्स को हटा दिया, ओवरऑल एक कूप के थ्रू पावर को अपने हाथ में लेने की कोशिश की, लेकिन वो ऐसा कर नहीं पाए। कहीं ना कहीं कांग्रेस के मेंबर्स ने इंपीच कर दिया पेड्रो कैस्टिलो को और उनकी जगह एक लेडी को प्रेसिडेंट की कुर्सी पर बैठा दिया। ठीक है, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि इस समय पे पेरू का प्रेसिडेंट कौन है, दीना बोलार्टे। अच्छा, ऐसा नहीं है कि पेरू के अंदर पहली बार कोई आदमी है जिसने ओवरऑल पावर को गलत तरीके से अपने हाथ में लेने की कोशिश की पेड्रो कैस्टिलो की तरह। 1992 में प्रेसिडेंट एल्बर्टो फ्यूजिमोरी, जो कि अभी के लिए जेन है, इन्होंने पेरू को कांग्रेस को बंद कर दिया था, इसके कॉन्स्टिट्यूशन को सस्पेंड कर दिया था। 2000 तक एक डिक्टेटर की तरह इन्होंने रूल किया। कुछ इस प्रकार की चीज ही पेड्रिलो कैस्टिलो ने करने की कोशिश की, बट वो सक्सेसफुल नहीं हो पाई। इससे एक साइन जरूर मिलता है पेरू के लोगों को कि पेरू की डेमोक्रेसी अभी भी यंग है, प्रॉपर तरीके से मैच्योर है नहीं। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि इस प्रकार की डिक्टेटोरियल टेंडेंसीज को कंट्रोल में रखा जाए, और रखा भी गया है। कैस्टिलो मिलिट्री पुलिस के दम पे यहाँ पे रूल करना चाहते थे, मिलिट्री पुलिस ने भी इनको शन कर दिया। 101 टू 6 वोट से इनको इम्पीच कर दिया गया, इनको यहाँ पे अभी के लिए हटा दिया गया है। और इस पर्टिकुलर इंस्टेंस से ये समझने की जरूरत है कि पेरू की यंग डेमोक्रेसी के सामने खतरा है। बहुत ज़रूरी है कि पेरू के अलग-अलग पॉलिटिकल फैक्शंस मिलके एक मैच्योर डेमोक्रेसी बनाने की कोशिश करें। लेट्स सी वो बन पाती है कि नहीं।